अगले जन्म में क्या बनेंगे आप? गरूर पुरान की इन आठ बातों में छिपा है राज्ट जानिये सच चाए व्यक्ति को अपनी मृत्यू के बाद कर्मों के आधार पर स्वर्ग और नरक की प्राप्ति होती है गरूर पुरान में यह भी बताया गया है कि कर्मों के आधार पर अगले जन्म में व्यक्ति किसी रूप में जन्म लेता है गीता में कहा गया है कि आत्मा अजर अमर है जैसे व्यक्ति अपने कप्टों को बदलता है आत्मा भी उसी प्रकार शरीर बदलती है गरूर पुरान में मनुष्य के कर्म का लेखा जोखा बताया गया है जिससे मनुष्य के पाप और पुन्य निर्धारित होते हैं मान्यता है कि व्यक्ति को अपनी मृत्यू के बाद कर्मों के आधार पर स्वर्ग और नरक की प्राप्ति होती है गरुन पुरान में यह भी बताया गया है कि कर्मों के आधार पर अगले जन में व्यक्ति किसी रूप में जन लेता है आईए बताते हैं आपको गरुन पुरान क्या कहता है इस तरह ते होता है अगला जन महिलाओं का शोशन करने वाला जो लोग महिलाओं का शोशन करते या कराते हैं वो अगले जन्म में भयानक रोगों से पीदित होते हैं वहीं अप्राकृतिक रूप से संबंध बनाने वाला अगले जन्म में नपुनसक गुरु पत्मी के साथ दुराचार करने वाला कुष्ट रोगी होता है धोखा देने वाला गरू पुराण में बताया गया है कि जो मनुश्य छल, कपट और धोखा देते हैं वो अगले जीवन में ओल्यू बनते हैं वहीं जूठी गवाही देने वाला दूसरे जन्म में अंधा पैदा होता है इंसा करने वाला गरूर पुरान के अनुसार जो व्यक्ति हिंसा करके परिवार का पालन पोशन करते हैं जैसे लूट पाट, जानवरों को सताना या शिकार खेलने वाले अगले जन्द में किसी कसाई हथे चरने वाला बखरा बनते हैं परिवार को प्रताडित करने वाला माता पिता या भाई बहन को प्रताडित करने वाले मनुष्य को अगला जन तो मिलता है लेकिन वर धर्ती पर नहीं आ पाते क्योंकि उनकी मृत्यु गर्ब में ही हो जाती है गुरू का अपमान करने वाला गुरू का अपमान यानी भगवान का अपमान ऐसा करना नरग के द्वार खोलने जैसा है गरुल पुरान में कहा गया है कि गुरू से कुतर्प करने वाला शिश्य अगले जन्में जल रहित वन में ब्रह्मराक्षस बनता है पुरुष का महिलाओं जैसा व्यवहार यदि कोई पुरुष महिलाओं वाला आचरन करता है स्वभाव में महिलाओं वाली आदते ले आता है तो ऐसे पुरुषों को अगले जन्में स्थ्री का रूप मिलता है मृत्य के समय भगवान का नाम अगर कोई मृत्यों के समय भगवान का नाम लेता है तो वो मुक्ती के मार्ग पर अग्रसर हो जाता है इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि मरते समय राम का नाम लेना चाहिए हत्या करने वाला स्थ्री की हत्या, गर्भपात करने या कराने वाला भिल्ल रोगी, गाए की हत्या करने वाला मूर्ख और कुबड़ा ये दोनों नरग की यातनाएं भोगने के बाद अगले जन्द चांडाल योनी में ही पैदा होते हैं दोस्तों आपको यह कहानी केसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताए चैनल को सब्सक्राइब किजिए धन्यवाद जय श्री कृष्ण राधे राधे